नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल Studykar पर। आज हम प्रत्यय के भाग दो के साथ हिंदी की सीरीज में एक वीडियो और जोड़ रहे हैं। आज हम हिंदी के कृत प्रत्यय के उदाहरण और तद्धित प्रत्यय के उदाहरणों को समझेंगे और इसके बाद जो अगला टॉपिक होगा वो वाक्य होगा। तो आइए देखते हैं हिंदी के कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय के उदाहरणों को। दोस्तों, यदि आपने इन वीडियो को नहीं देखा है तो आप मेरी प्लेलिस्ट पे जा कर के ये सारे वीडियोस को देख सकते हैं जो कि हमारे प्लेलिस्ट में एडेड है। हिंदी के कृत प्रत्यय के उदाहरण। प्रत्यय आ, मूल शब्द घेर, छाप और झूल। जब घेर में आ प्रत्यय लगता है तो घेरा बन जाता है और छापा और झूला। मूल शब्द है टिक और बिक। इसमें प्रत्यय जब आऊ लगता है तो उदाहरण हो जाता है टिकाऊ और बिकाऊ। प्रत्यय अक्कड़, मूल शब्द है घूम, घूम धन अक्कड़ घुमक्कड़, पी धन अक्कड़ पियक्कड़। मूल शब्द है छा और प्रत्यय है आई, तो इसमें जो बदलाव आएगा वो होगा छवाई। पढ़ धन आई पढ़ाई, धुल धन आई धुलाई। मूल शब्द है चढ़, ढल और धस, इसमें प्रत्यय आन लगेगा तो चढ़ धन आन चढ़ान, ढल धन आन ढलान, धस धन आन धसान। प्रत्यय है ता ता ती, खप बच, तो खप धनता खपत, बच धनता बचत, पढ़ धनता पढ़ता, लिख धनता लिखता, घट धनती घटती, बढ़ धनती बढ़ती। अगला प्रत्यय है आहट, तो घबरा धन आहट घबराहट, चिकना धन आहट चिकनाहट, चिल्ला धन आहट चिल्लाहट, जगमग धन आहट जगमगाहट। अगला प्रत्यय है एरा, तो बस में जब एरा लगा देंगे तो बसेरा, लूट धन एरा लुटेरा। तो आपसे पूछा जा सकता है कि बसेरा में कौन सा प्रत्यय है, तो आप देखेंगे बसेरा को आप तोड़ेंगे तो आप जब बोलेंगे, उच्चारण करेंगे बसेरा, तो बस धन एरा बसेरा। उ बड़ा उ प्रत्यय है, कमा धन उ कमाऊ, खा धन उ खाऊ, चाल धन उ चालू। और प्रत्यय है हा, कट हा। दोस्तों अब हम जानेंगे हिंदी के तद्धित प्रत्ययों के बारे में। तो मैंने आपको बताया था जो कृत प्रत्यय है वो क्रिया के साथ लगता है और तद्धित प्रत्यय संज्ञा विशेषण सर्वनाम के साथ लगता है। तो यहाँ पे प्रत्यय आई है, अच्छा धन आई अच्छाई, खट्टा धन आई खटाई, मीठा धन आई मिठाई। जो दूसरा मूल शब्द है खर्र और फर्र, इसमें जो प्रत्यय लगेगा आटा, तो खर्राटा फर्राटा। भूख धन आ भूखा, प्यास धन आ प्यासा, खार धन आ खारा, प्यार धन आ प्यारा। अगला प्रत्यय है आक या आका। मूल शब्द है चट तड़ भड़ सड़, तो चट धन आक चटाक, भड़ धन आक भड़ाक, सड़ धन आक सड़ाक। अगला प्रत्यय है आन या आनी। ऊंचा चौड़ा लंबा, ऊंचा धन आन ऊंचान, चौड़ा धन आन चौड़ान, लंबा धन आन लंबान। ये शब्दों का निर्माण होता है प्रत्यय से। अगला प्रत्यय है आयत। अपना धन आयत अपनायत, बहुत धन आयत बहुतायत, झगड़ा धन आलू झगड़ालू, लज्जा धन आलू लजालू, मोटा धन आव मुटाव, खट्टा धन आस खटास, जोगी धन इन जोगिन, माली धन इन मलिन।
और जो तद्धित प्रत्यय के उदाहरण है उसका भी कलेक्शन है। इयाली, खुश धन इयाली खुशियाली, हरा धन इयाली हरियाली, अंगूठा धन ई अंगूठी, कंठ धन ई कंठी, चैत धन ई चैती। मूल शब्द है खर्च गोबर जहर। खर्च धन इला खर्चीला, गोबर धन इला गुबरीला, जहर धन इला जहरीला। अगला है तद्धित प्रत्यय का उदाहरण बड़ा उ। गरज धन उ गरजू, ढाल धन उ ढालू, नाक धन उ नक्कू। एला, आधा धन एला अधेला, मोर धन एला मुरेला। मूल शब्द है डाका बर्छा भाला लाठी। डाका में जब एत प्रत्यय लगेगा तो हो जाएगा डकैत, बरछैत, भलैत, लठैत। अगला है प्रत्यय ओला। मूल शब्द है आम खाट मांस सांप। आम के साथ जब ओला प्रत्यय लगेगा तो हो जाएगा अमोला। खाट धन ओला खटोला, मांस मांझ जन धन ओला मझोला, सांप धन ओला सपोला। अगला प्रत्यय है औड़ा। मूल शब्द है हाथ। हाथ धन औड़ा हथौड़ा। औता, अगला प्रत्यय है औता। काठ धन औता कठौता। मूल शब्द है ठंड ढोल धड़ धम। ठंड के साथ जब का प्रत्यय लगेगा ठंडक, ढोलक, धड़क, धमक। दोस्तों ये था प्रत्यय का भाग दो, जो आपके सारे महत्वपूर्ण प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। अब हम अगले टॉपिक वाक्य के साथ नेक्स्ट वीडियो में आपके समक्ष प्रस्तुत होंगे। हमारी जो सोशल साइट है, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उसमें जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक्स।